एक opportunity आपके पास कहाँ से आती है? हॉस्पिटल्स की। ये तीनों पोस्ट में बहुत अच्छी सैलरी और रेस्पेक्ट मिलती है। अब आपके पास दो जोन के अगर हॉस्पिटल आ जाते हैं देखने के लिए तो आप समझ लीजिए आपके पास आपके घर में कितना आ गया, 1 लाख रुपीस। हेलो स्टूडेंट, जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत सारे पैरामेडिकल कोर्सेज अवेलेबल हैं, लेकिन इन्हीं पैरामेडिकल कोर्सेज में से जो हमारा जो कोर्स है वो क्या है, DIALYSIS। आज हम जिस कोर्स के बारे में चर्चा करेंगे वो क्या है, dialysis opportunity after course. Means dialysis के बाद जब आप DIALYSIS कोर्स कर ले, कर लेते हैं तो आपके पास क्या-क्या opportunity है जिससे कि जिस पर्पस से आपने ये DIALYSIS कोर्स कर किया है। देखिए, जब हम कोई भी चीज़ करते हैं तो एक छोटा सा पेड़ भी लगाते हैं ना, तो हमारी ये विश होती है कि भाई ये पेड़ हमें फूल दे या फल दे। ऐसे ही आपने ये DIALYSIS कोर्स किया है, किसी के कहने पे किया होगा या अपनी मर्जी से किया होगा या कहीं से भी सुना होगा, तो आपकी भी विश होगी कि हाँ भाई मैं ये कोर्स कर लूँगा तो मुझे एक अच्छी सैलरी और एक अच्छी रेस्पेक्ट मिले मार्केट में, साथ के साथ आपको हेल्थ केयर के बारे में भी नॉलेज हो। लेकिन जब आपको यही नहीं पता कि DIALYSIS में हम क्या-क्या कर सकते हैं, क्या-क्या opportunity है, तो थोड़ा सा सैड फील होता है, क्योंकि आज की डेट में बहुत सारे रूमर्स भी हैं कि नहीं DIALYSIS के बाद opportunity है, opportunity नहीं है, तो ये बिल्कुल गलत है। आज मैं आपको यही बताऊंगी कि DIALYSIS के बाद क्या-क्या opportunity है, साथ के साथ DIALYSIS होता क्या है और DIALYSIS में हम क्या-क्या पढ़ते हैं। तो स्टार्ट करते हैं कि what is the dialysis. सबसे पहले हमारा जो सॉरी हमारा जो पॉइंट है वो कहाँ से अराइज होता है कि what is the dialysis, ठीक है, कि DIALYSIS आखिर है क्या। तो देखिए DIALYSIS का कोर्स जो है वो दो पार्ट्स में कवर होता है। पहला क्या होता है, जानते हैं DIALYSIS क्या है। DIALYSIS में क्या होता है, ब्लड फिल्टर होता है। अब ब्लड से भाई फिल्टर होने की ब्लड को क्या जरूरत पड़ गई, आखिर ऐसा क्या हुआ कि हमें ब्लड को फिल्टर करने की जरूरत पड़ गई। तो आप खुद भी जानते हैं, हम खाना भी खाते हैं, हम पानी भी पीते हैं, हम अदर चीजें भी करते हैं, मतलब लिक्विड और सॉलिड दोनों ही चीजों को हम क्या करते हैं, लेते हैं, एवरीडे लेते हैं। अब हमारी बॉडी क्या, हमारी बॉडी को इतने खाने और पानी की ज़रूरत है? हमारी बॉडी एक पर्टिकुलर अमाउंट में मी से डेढ़ से दो लीटर पानी की ज़रूरत होती है। वो क्यों होती है? क्योंकि हम जो सॉलिड चीज़ें खाते हैं वो हमारी बॉडी में क्या हो जाए, घुल मिल जाए, इसके लिए। तो अब हमें ये सारी चीज़ों के लिए पानी की भी ज़रूरत है और किसकी, खाने की भी ज़रूरत है, क्योंकि हम अगर पानी नहीं पियेंगे, खाना नहीं खाएंगे तो हम आगे चल भी नहीं पाएंगे। हमारी बॉडी को एनर्जी भी चाहिए, तो वो एनर्जी हम किससे लेते हैं, वाटर से, मीन्स लिक्विड चीज़ों से, और किससे ले रहे हैं हम, सॉलिड चीज़ों से, मीन्स फूड से। अब बात करते हैं जितनी हमारी बॉडी को ज़रूरत होती है इन चीज़ों की, उतनी चीज़ों को हमारी बॉडी लेती है। और जो एक्स्ट्रा चीज़ें होती हैं, जैसे एक्स्ट्रा क्या होता है हमारी बॉडी में, एक्स्ट्रा वाटर, ठीक है, एक्स्ट्रा वाटर हुआ, या हमारे पास क्या हुआ, एक्स्ट्रा सॉल्ट हुआ। सॉल्ट क्या मीन्स नमक, ठीक है, या फिर जो भी वेस्ट होते हैं, वेस्ट कौन से, टॉक्सिन वेस्ट। टॉक्सिन, अब बात आती है कि टॉक्सिन वेस्ट को क्या चीज होती है। देखिए, अगर आप जानते हो टॉक्सिन वेस्ट में आता है हमारा यूरिया, यूरिक एसिड, ठीक है, साथ के साथ क्रेटिनिन, ये सारी चीज़ों की नीड हमारी बॉडी को नहीं है। हमारी बॉडी को इन टॉक्सिन सब्सटेंसेस की, एक्स्ट्रा सॉल्ट की, एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा वाटर की नीड नहीं है, क्योंकि अगर एक्स्ट्रा वाटर रहेगा तो क्या रहेगा, वो हमारी बॉडी में जमा होगा और हम कैसे दिखेंगे, सूजन आ जाएगी हमारे बॉडी में। अगर एक्स्ट्रा सॉल्ट रहेगा तो बीपी क्या रहेगा, हाई रहेगा, जिससे कि क्या रहेगा, कार्डियक से रिलेटेड प्रॉब्लम हो जाएंगी। टॉक्सिन सब्सटेंसेस रहेंगे, मेटाबॉलिक एसिडोसिस बिगड़ जाएगा, मतलब बॉडी में एसिड की मात्रा बढ़ जाएगी, जिससे कि आप दूसरी चीज़ खा ही नहीं पाएंगे दूसरे दिन, कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा। अब इन सब चीज़ों को एक मेथड के द्वारा, या आप बोल सकते हैं क्या किया जाता है, ब्लड से फिल्ट्रेट किया जाता है, ब्लड से फिल्ट्रेट, फिल्ट, फिल्ट्रेट किया जाता है। और ये फिल्ट्रेशन का काम हमारे पास कौन कर रहा है हमारी बॉडी में, जब हम ये कर रहा है किडनी, ये कौन कर रहा है, किडनी। अब ये किडनी कब तक काम कर रही है, जब तक हमारी किडनी ठीक है तब तक ये हमारी किडनी ब्लड को फिल्ट्रेशन का काम कर रही है और इन सभी चीज़ों को निकाल के बाहर कर रही है हमारे शरीर से। लेकिन ये वो सिचुएशन है जिसमें हमारी किडनी प्रॉपर वर्क कर रही है। अब दूसरी सिचुएशन क्या आती है, दूसरी सिचुएशन ये आती है कि मान लीजिए ये किडनी क्या हो गई, फेल हो गई। दूसरी सिचुएशन क्या आ रही है, किडनी फेलियर। अब फेलियर सिचुएशन में क्या हो रहा है, किडनी ने काम करना बंद कर दिया। अब जब किडनी सही थी तो तो ब्लड को फिल्ट्रेशन कर रही थी, अब कौन करेगा, अब कौन करेगा। अब हमारे पास क्या आ जाता है ऑप्शन, अब हमारे पास जो ऑप्शन आता है वो आता है ब्लड को फिल्ट्रेशन करने के लिए किडनी ही जैसी एक और किडनी होती है जिसे हम क्या बोलते हैं, आर्टिफिशियल किडनी, आर्टिफिशियल किडनी। और ये आर्टिफिशियल किडनी क्या होती है, हमारी किडनी में नहीं होती है, ये बाहर लगी होती है। इस, इस आर्टिफिशियल किडनी के द्वारा हम जब हमारी, जो भी जिस पेशेंट की किडनी खराब हो जाती है तो इस आर्टिफिशियल किडनी के द्वारा हम इस ब्लड को फिल्ट्रेट करते हैं। तो आर्टिफिशियल किडनी द्वारा ब्लड के फिल्ट्रेशन का जो प्रोसेस होता है, ब्लड के फिल्ट्रेशन का जो प्रोसेस होता है, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इस प्रोसेस को बोलते हैं DIALYSIS.
क्या बोलते हैं? DIALYSIS, ठीक है। तो ये DIALYSIS का जो हम कोर्स है ये दो पार्ट्स में कवर होता है। जैसा कि अभी मैंने आपको ये बताया था कि DIALYSIS ब्लड फिल्ट्रेशन का काम करता है। DIALYSIS में हम क्या कर रहे हैं? ब्लड फिल्ट्रेशन का काम कर रहे हैं। लेकिन मेन बात यह है कि ब्लड फिल्ट्रेशन का काम कर दिया, लेकिन आखिर हम इसमें पढ़ेंगे क्या क्या DIALYSIS के कोर्स में? केवल DIALYSIS तो पढ़ेंगे नहीं। देखो इसमें किडनी हमारी काम कर रही है तो किडनी के साथ केवल किडनी काम नहीं करती है, किडनी के साथ बहुत सारे ऑर्गन काम करते हैं। अब जब हमें उन ऑर्गन के बारे में पता ही नहीं होगा, उन अंगों के बारे में पता ही नहीं होगा, या हमारी बॉडी की संरचना के बारे में हमें पता नहीं होगा, तो क्या हम ये सब चीज़ों को समझ पाएंगे? बिल्कुल नहीं समझ पाएंगे। बहुत सारे लोग आप में से साइंस बैकग्राउंड के होंगे जिन्होंने इन सब चीज़ों को पढ़ा होगा, और बहुत सारे नॉन साइंस बैकग्राउंड के भी होंगे। लेकिन समय के साथ साथ सभी लोग अपनी जो पीछे पहले पढ़ा है उसको भूलते जाते हैं, तो दोबारा से इसको आ, हम क्या करते हैं, रेजोनेट करते हैं, दोबारा से आपकी माइंड में डालते हैं कि देखो भाई ये हमारे बॉडी का स्ट्रक्चर है और हमारी बॉडी इस तरीके से काम करती है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि DIALYSIS को हम दो पार्ट्स में, DIALYSIS के कोर्स को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। ये DIALYSIS का, DIALYSIS के कोर्स में हम आखिर पढ़ते क्या क्या हैं ये देखते हैं। पहला जो स्टेप है DIALYSIS के कोर्स का वो कहाँ से आता है हमारा? पहला जो स्टेप है वो उसमें हम क्या पढ़ते हैं, जैसा मैंने आपको बताया, एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी। एनाटॉमी की बात करते हैं तो एनाटॉमी में हम अपने शरीर से रिलेटेड चीज़ें, संरचना को पढ़ते हैं, जैसे कि हमारे पूरी बॉडी में कितनी हड्डियां हैं, हमारे हाथ में कितनी हड्डियां हैं, हमारे हाथ की कौन सी हड्डी मूव करती है, कौन सी नहीं करती है, ये सारी चीज़ों के बारे में हम कहाँ पढ़ते हैं, एनाटॉमी में। दूसरा क्या है, फिजियोलॉजी। फिजियोलॉजी में हम ये पढ़ते हैं कि हमारा हार्ट कैसे काम करता है, ठीक है, हमारा हार्ट कैसे काम करता है, हमारी किडनी कैसे काम करती है, हमारा ब्रेन कैसे काम करता है, ये सारी चीज़ें हम किस में पढ़ते हैं, फिजियोलॉजी। मतलब शरीर के कार्य के बारे में हम फिजियोलॉजी में पढ़ते हैं। दूसरा ऑप्शन क्या है कि भाई शरीर की संरचना के बारे में हम कहाँ पढ़ रहे हैं, एनाटॉमी में पढ़ रहे हैं। अब नेक्स्ट इसका एक तो हमारी पढ़ाई किस पे हो गई, एनाटॉमी फिजियोलॉजी पे। अब जो नेक्स्ट जो इसका पार्ट है उसमें हम क्या पढ़ते हैं DIALYSIS में, DIALYSIS. यहाँ पढ़ते हैं हम DIALYSIS. अब DIALYSIS में क्या पढ़ते हैं, DIALYSIS के कोर्स में हम क्या पढ़ते हैं, DIALYSIS क्या होता है, ठीक है, साथ के साथ DIALYSIS करने के लिए किस किस चीज़ की ज़रूरत होती है, कैसे हम पता करें कि इस पेशेंट को DIALYSIS की ज़रूरत है, या जो भी पेशेंट हमारे पास आ रहा है इसकी किडनी फेल हो गई है, या ये कैसे पता करें कि भाई इस पेशेंट को इतने घंटे की DIALYSIS देनी है या इस पेशेंट को ये डायलाइजर लगेगा या ये आर्टिफिशियल किडनी अच्छी होगी, कैसे हमारे DIALYSIS में DIALYSIS मशीन वर्क करती है, कौन-कौन सी मशीनें होती हैं, कौन-कौन सी आर्टिफिशियल किडनी होती है, फिस्टुला क्या होता है जो कि वास्कुलर एक्सेस बनाया जाता है जब हम किसी DIALYSIS को परफॉर्म करते हैं तो एक महीने पहले या तो इमीडिएट या दो महीने पहले। तो ये सारी चीज़ों के बारे में हम किस में पढ़ते हैं, DIALYSIS के बारे में पढ़े, पढ़ते हैं। तो अगर आप एक बार DIALYSIS के कोर्स को कवर कर लेते हैं, पढ़ते हैं, तो आप ये सोच लीजिए कि आप आधी मेडिकल की चीज़ों को पढ़ चुके हैं, क्योंकि DIALYSIS में आपका हार्ट भी कवर होता है, किडनी भी कवर होती है, ब्रेन भी कवर होता है। तो बहुत सारी चीज़ें आप DIALYSIS के कोर्स में सीख जाते हैं जो शायद ही आपको किसी पैरामेडिकल कोर्स में सीखने को मिलता है। यहाँ पर आते हैं, ये तो हमारे इस स्टेप की बात आई। अब मेन बात आती है कि आखिर DIALYSIS के बाद, DIALYSIS का कोर्स आपने कर लिया, इसके बाद अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं, opportunity after dialysis course. तो इसके लिए आपके पास कई सारी जगह पे opportunity होती है। DIALYSIS के कोर्स में एक तो मेनली जो opportunity होती है, मोस्ट प्रोबेबली लोग कहाँ पर प्रेफर करते हैं, हॉस्पिटल्स में। हॉस्पिटल्स, एक opportunity आपके पास कहाँ से आती है, हॉस्पिटल्स की। दूसरी opportunity, opportunity DIALYSIS में कहाँ से आती है, होम की। अब आप ये बोलेंगे होम, होम मैं बताती हूँ, DIALYSIS दो तरीके से होती है। एक DIALYSIS का प्रोसीजर जो होता है वो कहाँ पर होता है, हॉस्पिटल्स में होता है, और दूसरा DIALYSIS का प्रोसीजर होम में होता है, जिसमें DIALYSIS की हीमोडायलिसिस वगैरह इंक्लूड होते हैं। अब होम में हीमोडायलिसिस भी होने लगा है और पेरिटोनियल मतलब पेट से जो DIALYSIS होती है उस DIALYSIS के लिए हमें कहाँ जाना पड़ता है, होम जाना पड़ता है। ठीक है, ये तो हो गया, ये मैंने बता दिया। अब ये opportunity के बारे में बात करते हैं। अगर आप होम वाली DIALYSIS में जाते हैं तो बहुत अच्छी सैलरी मिलती है आपको, ठीक है, बहुत अच्छी सैलरी मिलती है स्टार्टिंग से लेके एंड तक। इसके अलावा अगर हम हॉस्पिटल में अवेलेबल हैं तो हमारे पास हॉस्पिटल में, सॉरी, हॉस्पिटल में हमारे पास क्या-क्या opportunity है इसके बारे में जानकारी लेते हैं। तो हॉस्पिटल में जो opportunity होंगी आपके पास में वो क्या-क्या होंगी। देखिए, आप हॉस्पिटल में काम कर सकते हैं as a junior dialysis technician, senior dialysis technician, as a centre manager, centre head. साथ के साथ आप कहाँ पर जॉब कर सकते हैं, क्वालिटी। क्वालिटी में आपको सिंपली, सिंपली मैं बता दूं, क्वालिटी मैनेजर की पोस्ट मिलती है और क्वालिटी में आपको क्वालिटी असिस्टेंट की भी पोस्ट मिलती है, दोनों ही पोस्ट मिलती है। आप अगर इन तीनों पोस्टों पे जाते हैं, ये वाली तीनों पोस्ट, ये पोस्ट भी बहुत अच्छी है, लेकिन ये तीनों पोस्ट जो हैं, ये तीनों पोस्ट पे बहुत अच्छी सैलरी और रेस्पेक्ट मिलती है। लेकिन इन तीनों पोस्ट पे पहुंचने से पहले आपके पास जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो क्या है, well knowledge. Well knowledge means एक परफेक्ट, आप बोल सकते हैं एक परफेक्ट नॉलेज चाहिए, पूरा जो भी आप सीख रहे हैं डायलिसिस में वो प्रॉपर तरीके से आपको आना चाहिए, परफेक्ट नॉलेज होनी चाहिए। साथ के साथ क्या चाहिए, कॉन्फिडेंस। क्योंकि देखिए आपने देखा होगा बहुत सारे बच्चों को बहुत कुछ आता है लेकिन वो किसी के सामने कुछ बोल नहीं पाते। यहाँ पर क्या हो गया, हेजिटेशन और कॉन्फिडेंस क्या है, लो है, लो है। अब जब आपको कितना भी आता हो लेकिन आपको अगर एक्सप्रेस करने का तरीका नहीं आता है तो सामने वाले के सामने, आम, सामना वाला जो है वो आपको क्या समझेगा कि नहीं इसे कुछ नहीं आता। लेकिन अगर आपके पास ये दोनों चीज़ें हैं, कॉन्फिडेंस भी है, साथ के साथ आपके पास क्या है, परफेक्ट नॉलेज भी है, तो आप इन तीन पोस्ट पे गवर्नमेंट गवर्नमेंट ऑफिसर के नियर बाई सैलरी को कमा सकते हैं। क्योंकि यहाँ की जो स्टार्टिंग सैलरी है वो सिक्सटी से सेवेंटी थाउजेंड से स्टार्ट होती है, देन फिर डे बाई डे इंक्रीज हो जाती है। अब चाहे आप सेम हॉस्पिटल में वर्क करते हैं या कहीं पर भी चेंज करते हैं, आपकी सैलरी इंक्रीज होती जाएगी। बात करते हैं जूनियर और सीनियर डायलिसिस टेक्नीशियन पोस्ट की, इस पर भी अच्छी सैलरी मिलती है, लेकिन हाँ इन दो तीनों पोस्ट के बराबर नहीं मिलती। लेकिन हाँ सैलरी आपको सबसे पहले क्या है, ये पोस्ट भी आपको तब तक नहीं मिलेंगी, ये तीनों पोस्ट भी, जब तक कि आप इन दोनों फेज को नहीं कवर करेंगे। अगर आपने ये अपनी जूनियर डायलिसिस टेक्नीशियन और सीनियर डायलिसिस टेक्नीशियन की पोस्ट को बहुत अच्छे तरीके से जिम्मेदारी से निभाया है, तभी ये तीनों पोस्ट आपके लिए ओपन होती हैं, अदरवाइज नहीं। जैसे कि अगर जूनियर डायलिसिस टेक्नीशियन में क्या आते हैं, zero to two year experience वाले, मतलब फ्रेशर से लेके दो साल के एक्सपीरियंस वाले पर्सन जूनियर डायलिसिस टेक्नीशियन में आते हैं। दो साल से तीन साल, दो साल से ऊपर जितने भी आपके पास एक्सपीरियंस है, अगर आपके पास एबव टू ईयर एक्सपीरियंस है तो आप कहाँ काउंट होते हैं, सीनियर डायलिसिस टेक्नीशियन की जॉब में। अगर आप सेंटर मैनेजर की जॉब को करना चाहते हैं तो आपके पास above, above five year experience होना चाहिए, एबव फाइव ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए एज ए डायलिसिस टेक्नीशियन, तब आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। सेंटर हेड की बात करते हैं तो इसके लिए भी सेम क्राइटेरिया है, एबव फाइव ईयर। क्वालिटी की बात करते हैं तो आपको यहाँ पर आता है फाइव टू एट के मिड का, फाइव टू एट ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, या आप बोल सकते हैं कि एटलीस्ट आठ साल से ऊपर का एक्सपीरियंस आपको क्वालिटी में होना चाहिए। ये तीन पोस्ट पे अच्छी सैलरी मिलती है। और जो नेक्स्ट पोस्ट है वो क्या है, वो आती है डायलिसिस में हेड ऑफिस की पोस्ट। हेड ऑफिस में भी जो भी लोग दस साल काम कर चुके होते हैं उनको हेड ऑफिस क्या करता है, बाद में जाके एज ए मैनेजर या हेड ऑफिस में ही बिठा के क्या बोला जाता है कि आपके पास, मान लीजिए आप दिल्ली में जॉब कर रहे हैं हेड ऑफिस में, तो बता दिया जाएगा कि आपका दिल्ली का साउथ जोन या ईस्ट जोन आपको संभालना है। अब आपके पास दो जोन के अगर हॉस्पिटल आ जाते हैं देखने के लिए, तो आप समझ लीजिए आपके पास आपके घर में कितना आ गया, वन लाख रुपीस। इवन ये मैं मिनिमम बता रही हूँ, वन लाख रुपीस से एबव आ गया, ठीक है। आपके पास तीन आ जाते हैं तो इससे ऊपर समझ लीजिए, ठीक है। तो आप सोचिए कि आप अगर एक अच्छी नॉलेज रखते हैं, आप एक अच्छा मतलब नॉलेज कैसी, आपको थ्योरेटिकल नॉलेज भी होनी चाहिए, आपको प्रैक्टिकल नॉलेज भी होनी चाहिए, साथ के साथ आपको ये पता होना चाहिए कि दुनिया में क्या चल रहा है। ये सब चीज़ें जब आप रखते हैं थोड़ा बहुत भी, तो आप ये हेड ऑफिस में DIALYSIS में थ्योरेटिकल और कौन सी प्रैक्टिकल नॉलेज बहुत ही मजबूत होनी चाहिए। बाहर की दुनिया की चाहे आप कम नॉलेज रखें, लेकिन DIALYSIS में बहुत अच्छी रखें, तो आपको हेड ऑफिस ये opportunity प्रोवाइड करता है जिस पे आप बहुत अच्छी सैलरी पाते हैं। तो देखिए आज की डेट में आपको क्लियर हो गया होगा कि आपके पास DIALYSIS का कोर्स करने के बाद कितनी अच्छी अच्छी opportunity है और जहां से आप कितना कितना पैसा कमा पाते हैं। लेकिन ये तभी अवेलेबल है जब आपका फोकस पूरा कोर्स पे होगा, आप अपने कोर्स को अच्छी तरीके से करेंगे तभी ये opportunity गेन कर पाएंगे, अदरवाइज नहीं। तो ये मैंने आज का जो वीडियो है यहाँ पर आपको सारा क्लियर कर दिया है कि DIALYSIS क्या होता है, DIALYSIS में क्या-क्या opportunity है और DIALYSIS में हम क्या-क्या पढ़ते हैं। तो फिर भी अगर कुछ भी रहता है तो आप लोग हमसे कांटेक्ट करें। Thank you.